सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद झारखंड में होमगार्ड के जो जवान हैं उनके चेहरे पर खुशी है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को ये आदेश दिया है कि जल्द ही सामान्य काम का समान वेतन मिलना चाहिए होमगार्डों को। ये बहुत सालों से इनका मामला लटका हुआ था, अब जब फैसला आ गया है तो क्या रिएक्शन है? पहला सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश आया, इसको किस रूप में आप लोग देखते
हम लोग इस सुप्रीम कोर्ट के आदेश को एक ऐतिहासिक निर्णय के रूप में देखते हैं, क्योंकि होमगार्ड के जवान काफ़ी लंबे समय से संघर्ष कर रहे थे। इससे पूर्व माननीय मुख्यमंत्री जी जब उनका चुनाव होने वाला था तो वो घोषणा किए थे कि मेरी सरकार बनेगी तो मैं झारखंड के होमगार्ड को समान का समान वेतन का लाभ दूंगा। परंतु माननीय मुख्यमंत्री जी ने होमगार्ड जवानों के साथ छलने का काम किया, ठगने का काम किया, उनकी सरकार एसएलपी में चली गई। लेकिन माननीय सर्वोच्च न्यायालय का एक ऐतिहासिक निर्णय आया और ये होमगार्ड जवानों के लिए ऐतिहासिक दिन है कि होमगार्ड जवानों को भी अब पुलिस के समान जो है उनका समान वेतन मिलेगा।
हैं? लेकिन अभी तो किस तारीख से मिलेगा ये तय नहीं है, तो क्या आप लोग मांग कीजिएगा कि एरियर भी मिले आप लोग?
हाँ, एरियर की भी हमारी मांग है कि क्योंकि हमारे जो वकील साहब हैं जिन जिन्होंने वहाँ पे केस में सुनवाई किया है, उन्होंने कहा है कि 2018 से जब से केस में झारखंड में जीत हुई है तब से आप लोग को एरियर मिलेगा। लेकिन इसके लिए उन्होंने बताया कि सरकार अगर लागू नहीं करती है तो फिर से हम लोग न्यायालय की शरण में हम लोग जाएंगे, हाई हाईकोर्ट जाएंगे।
हाईकोर्ट जाइए।
और एक बात मैं यही भी कहना चाहता हूँ कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया है कि होमगार्ड जवानों को जल्द से जल्द समान का समान वेतन का लाभ दिया जाए। इस अगर माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के बाद भी अगर झारखंड सरकार हमारी मांगों पर विचार नहीं करती है, होमगार्ड जवानों को समान कर का वेतन का लाभ नहीं देती है, तो दो महीने के बाद एक बड़ा आंदोलन जैसा विधानसभा में हुआ था उस समय एक बड़ा आंदोलन हम लोग खड़ा करेंगे।
तो बाकी और जो जैसे पुलिस को वर्दी भत्ता, भोजन भत्ता, आवास सुविधा ये सब मिलता है, वो भी मिलना है या सिर्फ वेतन?
नहीं, केवल समान कर का समान वेतन जो है, जो पुलिस का जो न्यूनतम वेतन होता है वो न्यूनतम वेतन मिलना है।
मतलब अभी कितना मिलता है? अभी तो पर डे के हिसाब से आप लोगों को पेमेंट होता है, फिर आगे कितना मिलेगा?
अभी पर डे हम लोग को पाँच सौ रुपये के हिसाब से मिलता है, लेकिन ये पैसा बढ़ जाएगा। जैसे कि मान लीजिए पुलिस का न्यूनतम वेतन हुआ मान लीजिए सत्ताईस हज़ार रुपया, तो सत्ताईस हज़ार को महीने के हिसाब से काउंट किया जाएगा, एक दिन के हिसाब से मान लीजिए नौ सौ रुपया हो जाता है, तो उसी हिसाब से मिलेगा। करीब होम गार्ड का जो पैसा भी मिल रहा है वो डबल हो जाएगा।
डबल हो जाएगा। तो क्या आसपास के राज्यों में भी ऐसा है, मिल रहा है वहाँ पे?
हाँ, बिहार राज्य में काफ़ी समय से मिल रहा है, बिहार में मिल रहा है, यूपी में मिल रहा है, हिमाचल में मिल रहा है। सुप्रीम कोर्ट में बहुत पहले ही ये आदेश दिया था, लेकिन झारखंड सरकार इस आदेश को नहीं मान रही थी। सर, झारखंड सरकार फर्स्ट बेंच में हारी, झारखंड सरकार एलपीए में हारी, झारखंड सरकार एसएलपी में हारी, क्योंकि इस पूर्व में ही सुप्रीम कोर्ट का आदेश था कि झारखंड के होमगार्ड जवान रहे या किसी भी स्टेट के होमगार्ड जवान रहे, उनको पुलिस के समान ड्यूटी करते हैं तो उनको पुलिस के समान उनको लाभ देना है।
अभी तो होमगार्ड के साथ बहुत सारा दिक्कत है, जैसे कि ड्यूटी तो सामान्य रूप से वो जो करते हैं करना ही पड़ता है, लेकिन उनको ड्यूटी लेने में भी दिक्कत होता है। जितना रिक्वायरमेंट है उतना भी पूरा नहीं होता, जवान अधिक है, ड्यूटी कम लोगों को मिलता है।
देखिए, बहुत सी ज़िले में जो है ड्यूटी का दिक्कत है, लेकिन रांची में ड्यूटी काफ़ी है। बाहर जिस जिस ज़िले में ड्यूटी नहीं है वो ज़िले से रांची में ड्यूटी दिया जा रहा है। और ये होने वाले टाइम में जो है ड्यूटी पूरा मात्रा में होगा। अभी जिस तरह जो है कुछ पड़ा हुआ है रेल का जो है जीआरपी का, वो भी पड़ा हुआ है, वो खुल जाएगा तो पूरे सामान हो जाएगा।
पूरे राज्य में कितना संख्या है होमगार्ड?
उनतीस हज़ार का जवान का संख्या है, अभी बीस हज़ार है।
बीस हज़ार कार्यरत।
जी हाँ।
तो आप लोग को और क्या दिक्कत होता है? पैसा टाइम पे मिल जाता है, नहीं मिलता है, या उसमें भी फिर दिक्कत है?
ये टाइम से मिल जाता है। कहीं कहीं संस्थान में लेट होती है, जैसे आपका सी सी एल हो गया, नहीं तो और संस्थान में टाइम से मिल जाती है। जैसे बैंक हो गया, बैंक में टाइम से मिल जाता है।
तो आप लोग ये भी डिमांड करेंगे कि उनतीस हज़ार की संख्या को भी बढ़ाया जाए, क्योंकि कई बहाली भी होमगार्ड का आप देख रहे हैं पेंडिंग है, और ड्यूटी भी उस अनुसार से लिया जाए कि सबका एडजस्टमेंट।
सबसे बड़ी बात है भैया, आप लोग जान रहे हैं, आप लोगों ने हमेशा होमगार्ड की न्यूज़ को कवर किया है। 2021 में विधानसभा के समक्ष 35 दिनों का लगातार आंदोलन चला था। उस आंदोलन की देन थी कि सरकार ने एक मांग हमारा पूरा किया था कि जितने भी सरकारी विभाग, संस्थान, उपक्रम हैं, वहाँ पर निजी सुरक्षा कर्मी के स्थान पर होमगार्ड जवान को ड्यूटी लगाया जाएगा। परंतु सरकार, झारखंड सरकार ने आदेश जारी कर दिया, परंतु उस आदेश का इम्प्लीमेंट सभी जगह नहीं हो रहा है। अभी आप नज़दीक में सदर हॉस्पिटल में देख लीजिए, वहाँ पे प्राइवेट गार्ड को रख लिया गया। आपका शिक्षा परियोजना विभाग है, वहाँ पर प्राइवेट गार्ड को रख लिया। आपका ये सीआईपी है, वहाँ पे प्राइवेट गार्ड वहाँ काम कर रहे हैं, जबकि सरकार का स्पष्ट आदेश है और ये आदेश कैबिनेट से पास हुआ था कि होमगार्ड जवानों को सुरक्षा ड्यूटी में लगाया जाएगा, परंतु जो होमगार्ड के जवानों को प्रशिक्षण झारखंड सरकार देती है, उस जवान को बैठा के रखती है और प्राइवेट गार्ड से काम करा रही है। ये बहुत दुख की बात होमगार्ड जवानों के लिए है। होमगार्ड जवान बीस हज़ार करीब वर्तमान में बीस हज़ार होमगार्ड जवान है, लेकिन मुश्किल होमगार्ड जवान को चौदह से पंद्रह हज़ार होमगार्ड जवान को ड्यूटी मिलती है, पाँच हज़ार हमारे होमगार्ड के जवान बैठे रहते हैं। इस कारण होमगार्ड जवान को कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। और आज वेतन भी हमारा लागू होता है तो झारखंड सरकार जैसे पूर्व में की थी कि वेतन को बढ़ा दी, लेकिन उन्होंने हमारी संख्या में कटौती कर दिया, विधि व्यवस्था कटौती कर दिया। लेकिन अगर इस बार झारखंड सरकार हमारी संख्या में कटौती करती है तो इस बार हम लोग चुपचाप नहीं बैठेंगे, बहुत जोरदार विरोध होगा और ऐसा विरोध होगा जिसकी कल्पना झारखंड सरकार ने नहीं की है।
एक तो बात आ रहा है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट से तो आदेश आ जाएगा राज्य सरकार को, आप लोग उससे पहले क्या आदेश की कॉपी मुख्यमंत्री को मिलके देंगे या गृह विभाग में देंगे?
बिल्कुल, हम लोग को हमारे वकील साहब ने बताया कि मंगलवार को हम लोग को कॉपी मिल जाएगा। जैसे ही हम लोग कॉपी मिलेगा तो पहले हम लोग स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। सबसे पहले हम लोग गृह सचिव महोदय से मिलेंगे, गृह सचिव महोदय से मिलने के बाद मुख्य सचिव महोदय से मिलेंगे, उसके बाद हम लोग माननीय मुख्यमंत्री जी से भी मिलकर अपनी बातों को रखेंगे।
देखिए, इनके चेहरे पर खुशी तो है कि लगभग दो गुना हो जाएगा इनका जो मानदेय कह लीजिए, सैलरी तो नहीं मिल रहा है, तो अभी लगभग 500 मिल रहा है तो वो हज़ार के करीब पहुंच जाएगा। लेकिन वो संख्या बल की कमी है, कई जगह थानों में या सरकारी उपकरण में आज भी निजी सुरक्षा गार्ड को लगाया गया है, जबकि झारखंड सरकार का आदेश है कि वहाँ पे होमगार्ड जवानों का ड्यूटी लिया जाए। अब इनकी संख्या क्या बढ़ेगी, कितना समस्या आएगा आगे, सुप्रीम कोर्ट को आदेश को पालन करने में राज्य सरकार कितना तत्परता दिखाती है और कितना जल्द इनको वेतन मिलेगा, वो भी हम आपको दिखाएंगे। फिलहाल आज खुशी का दिन है होमगार्ड के लिए, तो जश्न मनाइए। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.